नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल यादव, cyberexpert. आज हम बात करेंगे डिजिटल अरेस्ट के बारे में। डिजिटल अरेस्ट क्या होता है? आपको डिजिटली तरीके से वीडियो कॉलिंग के माध्यम से आपको बंद कमरे में रखा जाता है, आप पर नज़रें रखी जाती हैं हैकर्स के द्वारा, cyber criminals के द्वारा। इससे अनजान कॉल आती हैं, व्हाट्सएप पे, स्काइप पे कॉल आती हैं, आपकी स्काइप आईडी पता चलने पर ये सभी जानकारी आपकी सोशल मीडिया से ले लेते हैं वह। उसके बाद में स्वयं को सीबीआई का, नारकोटिक्स का, income tax department, state police का बताते हैं और वो वह ये कहते हैं कि आपके जो सिम कार्ड है वह ड्रग्स बेचने के पर काम हुआ है। साथ ही में यह भी उनको बताते हैं कि आपके सिम का, आपके नाम से दो तीन सिम कार्ड और निकाले गई हैं, उन सिम कार्ड को चाइल्ड पोर्नोग्राफी और इन सब चीज़ों में इस्तेमाल हुआ है और साथ ही आपके भी आईपी एड्रेस से आपने चाइल्ड पोर्नोग्राफी अपलोड या डाउनलोड की है या देखा है। इन सब का झांसा देते हुए आपको आप इसके ट्रैप में फंस जाते हैं। उसके बाद होता ये है, इनका दूसरा खेल शुरू। फिर वो अपने एक सीनियर अधिकारी को कॉल फॉरवर्ड करते हैं। जैसे इनकी कॉल सीनियर अधिकारी को जाती है तो आपको लगा हकीकत में इस एक पूरा एक ऐसा एनवायरनमेंट बना लेते हैं कि आप इससे, इसके बारे में सोच नहीं पाते कि रियल है या फेक है। तो सडनली वो आपको बताएंगे ठीक है, आपको 10 लाख रुपए, 15 लाख रुपए आपको ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे। आप अपनी एफडी, म्यूचुअल फंड सब कुछ ब्रेक करेंगे, कैसे भी करके बिना किसी को बताए साइलेंटली एक बंद कमरे में उनके द्वारा दिए हुए अकाउंट्स में आप ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद में आप, उसके बाद में वो लोग आपको ब्लॉक कर देते हैं और आपके साथ में साइबर ठगी का शिकार हो जाते हैं। जब भी आप साइबर ठगी का शिकार हो, इस प्रकार की ठगी का शिकार हो, तो 1930 पे कॉल करें, cyber crime dot G O V dot in पर भी अपनी कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं। हाल ही में आई फोर सी द्वारा 1000 से ज़्यादा स्काइप आईडी बंद की गई है और यह पिछले तीन महीने के अंदर, पिछले तीन महीने यानी जनवरी 2024 से लेके जून तक ये मामले 5000 से ज़्यादा रजिस्टर्ड भी हो चुके हैं। हाल ही में जयपुर में भी एक बैंक कर्मचारी के साथ में महिला कर्मचारी हैं, वो 17 लाख रुपए का फ्रॉड हुआ है डिजिटल अरेस्ट के माध्यम से। अब बात करते हैं इनका जो सिंडिकेट होता है, ये इसमें काफ़ी कंट्री के हैकर्स शामिल रहते हैं। इन सभी कंट्री के हैकर अलग-अलग बैंक अकाउंट में क्रिप्टो करेंसी के माध्यम से आपका पैसा भेज देते हैं और फिर उसका, उसको ट्रैक कर पाना लगभग सा मुश्किल रहता है। तो इससे बचने के उपाय, आप अपने मोबाइल में, कंप्यूटर में सबसे पहले जो अनजान एपीके फाइल्स हैं उनको डाउनलोड ना करें, dot E X E files download ना करें, डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड ना करें, उनकी ऑथेंटिसिटी जान के ही आप उनको वो करें। सेकंड, आप पॉपअप एड्स पे क्लिक ना करें। पॉपअप एड्स पे क्लिक करते ही आपकी स्क्रीन फ्रीज हो जाती है और वहाँ दिखाया जाता है कि आप एक वीडियो कॉल पे कनेक्ट करने के लिए पॉपअप आ जाता है आपके सामने कि आपने अभी अभी चाइल्ड पोर्नोग्राफी कंटेंट देखा है या आपका आईपी एड्रेस से कुछ crime हुआ है, ऐसा कुछ करके वो आपसे वीडियो कॉल पे कनेक्ट करता है। ऐसे पॉपअप्स को इग्नोर करें और उसी समय अपने डिवाइस को इंटरनेट से डिस्कनेक्ट कर दें और अनजान एपी को, एपीके फाइल्स को मोबाइल में इंस्टॉल ना करें। धन्यवाद।